कि अजय को अजय को आज माजी की दस्तर खान में हम माइव फ्राइज बना रहे हैं इसके दिए मैंने चिकन लिया था हाफ के जी है इससे आख कम ज़्यादा आप कर सकते हैं नमक, सुरख मिर्च, चाट मसाला, हाफ हाफ टी स्पून मैंने डाला मस्टर्ड पेस्ट आप ले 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 या पाउडर फॉम में ले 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 वो भी आप हाफ टी स्पून डाल दे इसे दास-पंदरा मिनट के लिए कम असकाम रखेंगे अगर आप मस्रूफ हैं कुछ कार नहीं है ज्यादा देर के भी यह रख ले दूसरे साइड में मैंने आलू कटिंग कर लिये थे उन्हें कटिंग करके मैंने एक दफ़ा गरम पानी से निकार लिये थे ज्यादा नहीं पका रहें उबलते पानी में से निकार लें इसको दरा ठंडा कर लें हवा फिर जाए फिर इसके अंदर दो चमच भर के कॉन फ्लॉर और थोड़ा सा नमाग थोड़ा सा नमाग आप ब आपकी चीप सुपर से जल जाएगी अंदर से नरम सॉफ्ट रहेगी हम इसे अंदर से भी हाड करने के लिए मेडियम फ्लेम पे करना यहार दूसरी साइट में मैंने पैन रखा उसमें मैंने एक चमच और सब्सक्रण कर सकते हैं ज्यादा बहुत बहुत तेज नहीं करने के हलकी आँच में हम नहीं से करना है खुश्मूँ आने लगे तो आप इसमें एक कब भर के दूट डाल दे और इसे पकाले गुठली नहीं बननी चाहिए इसमें चमच मसलसली लाते रहे जब तक इसकी ठीकनस नहीं आ जाती यह देखें कितना माशाला अच्छी ठीकनस आना शुरू हो गई और इसके साथ हाथ आप अपनी चीप्स भी देखते जाएं हलकी फ्लेम पे आपने करनी है फ्लेम कभी भी आप तेज नहीं करें ताके जले नहीं पेस्ट हमारी रेडी हो गई है इसमें अपने स्पाइसी आप एड कर लें एकोर्डिन टू टेस्ट आप कम ज्यादा भी कर सकते हैं हाफ चमच मैंने कारी मिर्च डाली इसे भी आप कम डाल दे और साथ ही मैंने हाफ चमच मैंने दादर मिर्च डाल दी और हाफ चमची नमक आप इसे कम भी डाल सकते हैं और एक चमच मेने भरके इसमें मायोनिस मिक्स करनी है नीचे उतारके ज़रा ठंडी हो जाए फिर हम मिक्स करेंगे आप इसमें थोड़े से स्पाइसिज अगर कम रखना चाहते हैं कम रख लें मज़ेदार हमारी चिप्स भी रेडी हो गई और साथ पेस्ट भी रेडी हो गई उसी ओयल में वन बाई वन करके अपनी चिकन को भी हम फ्राई कर लेंगे मीडियम फ्लेम पे फ्लेम तेज नहीं करें वना चिकन उपर से जलेगा और अंदर से कच्चा रह जाएगा हलका लाइ पेस्ट ठंडी हो गई उसमें मैंने मायोनीज अपनी मिक्स कर दी गरम गरम में आप नहीं करें अब एक पोर्ट अपने लेना है आप कोई भी बाउल ले सकते हैं माइक्रोवेव में ओवन में जो आ जाए चिकन भी हमारा रेडी है तीनों चीजे हमारी रेडी है अपनी सोस अपने जो हमने तियार की थी उसे आप नीचे पहले पैन में डालें किसी बाउल में किसी पोर्ट में जिसमें भी आप बना रहे हैं नीचे आपने सोस डाली है लेयर वाइज आप इसे गार्मिश करते रहें इसके बाद हम थोड़ा थोड़ा फिर सोस डालेंगे और उसके बाद चिकन इसी तरह आपने सारा कुछ कर लेना है आपको अगर हमारी वीडियो अच्छी लगा करें प्रीज आप इसे लाइक और शेयर कर दिया करें और हमारे चैनल को भी सस्क्राइब कर दिया करें इसी तरह हम अपने पोर्ट को सभी को भर लेंगे लेयर वाइस करते किसी भी चीज की मदद से चमच की मदद से भी आप सोस डाल सकते हैं बहुत मज़दाद घर में रेड़ी आपकी मायो फ्राइज हो जाएगी बहुत सस्ती और साफ सुत्री बिशीज अपने घर में बचों को रेड़ी करके दिया करें इसी तरह आप सोस डालते हैं इस तरह डालने में बड़ी इजी रह जाता है चमच से एक जग़े गिर जाती है उसके बाद आखर में मैंने चीज ये भी होमेट चीज है घर में तियार की हुई वो उपर आप गानिश कर दें थोड़ी थोड़ी सी आप डालके और साथी ओलिव्स ये आप रखें प्यारे खुबसूरत लगेंगे और टेस्ट में भी मज़ेदार लगेंगे किसी भी तरीके से ये बजार से कम नहीं होगी और एक दो चुटकी आप दादर मिर्च उपर गानिश कर दें सिर्फ खुबसूरती के लिए तकरीबन आप साथ से दस मिनट के लिए 180 टमप्रेशर पे इसे दखें हमारी चीज मेल्ट हो जाए हम इसे निकाल लेगे हमारी इस रेस्पी को ज़रूर ट्राइ कीजिए अगली वीडियो में तबारा मिलेंगे अल्ला हाफीज